पाकिस्तान के खिलाव भारत को अकेले जीत दिला देंगे ये तीन खिलाडी। भारत की ये तिकड़ी अपने दम पर मैच का रुख पलटने में है माहिर। भारत के इन तीन सूर्माओं के सामने घुटने टेकेंगे पाकिस्तान के खतरनाग गेनबास। 2023 से इश्यक अप में 10 सितंबर को भारत और पाकिस्तान के बीच महा मुकाब्दा होगा। सूपर 4 में दोनों टीमें भीडेंगी। इससे पहले लीग स्टेज में जब दोनों टीमें आमने सामने आई थी तो भारिशने मैच में खलल डाला और मुकाब्दा रध हो गया। अब 10 सितंबर को सूपर 4 में भारत और पाकिस्तान आमने सामने होगी। इसके बाद इशान किशन ने बेखोब बल्लेबाजी करते हुए टीम की वापसी कराई। इस बार फिर इशान किशन पाकिस्तान के लिए मुसीवत खड़ी कर सकते ही। इशान किशन फोम में है और उनका बल्ला चल भी रहा है। इशान ने पाक के खिलाफ पांडय के साथ मिलकर शत्य के साज़ेदारी निमाई थी। उन्होंने ब्यासी रन बनाई थी। इस बार भी मौका मिला तो रन बना सकते हैं। नमबर दो विराट कोली भलेई लीग स्टेज मैच में पाकिस्तानी खिलाफ विराट कोली का बल्ला ना चला थी। लेकिन ये खिलाडी कभी भी अकेले दब पर टीम को जीत दिला सकता है। सब ही जानते हैं कि विराट कोली बड़े मैच के प्लेयर हैं। एसे में सूपर 4 में वो अकेली पाकिस्तानी खिलाफ जीत दिला सकते हैं। इससे पहले भी विराट कोली कई बार पाकिस्तान के खिलाफ टीमीडिया को जीत दिला चुके हैं। कोली पाकिस्तानी खिलाफ पिछले मैच में चार रन बना कर आउट हो गए थी। लेकिन अगले मैच में विस्पोटक बल्ले बाजी करेंगी, कोहली विस्पोटक बल्ले बाजी करने में सक्ष में, उन्होंने पाकिस्ताने खिलाफ एशिया कप के ही एक मैच में वन डे करियर का सर्व श्रेश्टी स्कोर भी बनाया था, और नमबर 3 हार्दिक पांडिया, टी टीम के 4 विगेट जल्दी गिर गए, तो हार्दिक ने संयम से बल्ले बाजी की, और जब टीम अच्छे स्थी दिने पहुँच गई, तब ही बड़े शोर्स खेले, पाक के खिलाफ हार्दिक ने 87 रनों की शांदार पारी खेली थी, हार्दिक पांडिया और लाउंडर खिल तो आप इस वीडियो पर अपनी रहे दीजिए, इस वीडियो को शेर कीजिए, और जड़े रहे हैटलाइन्स उस्पोर्ट्स के साथ